प्रकाशित वाक्य के खुलासा कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत है। हर एक एपिसोड में revelation के बारे में हम लोग बहुत सी बातें डिस्कस कर रहे हैं। आज भी बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। इस कार्यक्रम को आपने ज्वाइन किया, इसके लिए धन्यवाद। Let's welcome brother Jagan. Brother Jagan, welcome to the program.
धन्यवाद।
हर एक हफ्ता हम लोग लगातार बात कर रहे हैं। एक एक मेरे पास एक अलग ही सवाल है। यूजुअली जो लोग इस revelation को देखते हैं और इसे मान के चलते हैं, वो जनरल ऑडियंस में एक भाग है। क्या हम इसे मान लें क्या? क्योंकि सब लोग revelation में डीपली नहीं जाते हैं। और आप जो 20 साल से लगातार परमेश्वर के कहे अनुसार आप इस सब्जेक्ट से डील कर रहे हैं, इसके कई कारणों का आपने पहले बताया है, बट मुख्य कारण क्या हो सकता है, यही मेरा सवाल है।
आपने पिछली बार जब आपने शुरुआत की तो कहा मैं खुश हूँ, है ना?
जी हाँ, अभी भी वो खुशी है।
जी वो है।
<laughs>
यानी जब हम इस विषय में यानी स्वर्ग के बारे में पढ़ते हैं तो हमें सच में बहुत ही आनंद होता है।
जी।
प्रकाशित वाक्य का ये संदेश जब शुरू होता है तो ये आनंद की बात है। केवल स्वर्ग के बारे में नहीं, लेकिन प्रकाशित वाक्य के विषय के बारे में भी। ऐसा क्यों है? खैर, कई दिनों से ये बात मैंने नहीं बताई, लेकिन इसे बताने का यह अच्छा अवसर है कि सेवकाई किस तरह से शुरू की इसके बारे में मैं गवाही दे सकूं, क्योंकि आपने पूछा है। यानी जब परमेश्वर ने इसे मुझे दिया, यानी प्रकाशित वाक्य से अंतिम समय के बारे में बात करने का एक छोटा सा विचार मुझे दिया गया। जब एक बार मैं सामान्य रूप में किसी से इस तरह से बात कर रहा था तो ये तो बहुत अच्छा है, इसकी सीडी बनाकर और भी लोगों तक इसे पहुंचाना चाहिए।
जी हाँ, तब सीडी का ज़माना था।
जी जी, वो तो सीडी का समय था। तब मैंने उन्हें ये क्यों नहीं करना चाहिए इसके बारे में ड्रॉबैक्स, डिसएडवांटेजेस इस तरह से उन्हें बताए थे। मैंने यही कहा, फर्स्ट पॉइंट, ये तो बाइबल स्टडी है, तो इससे सब लोग नहीं सुनने वाले हैं, केवल मसीह लोग ही इसे सुनेंगे, इसलिए बाइबल स्टडी करने वाले विश्वासियों से कहना है।
हम्म
दूसरी बात, इस बाइबल स्टडी में प्रकाशित वाक्य और दानियल है। बैठकर इसका गहरा अध्ययन करने वालों को यह समझ में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा।
हम्म। हम्म।
तीसरी बात, अगर सीडी बनाए तो डीवीडी बनानी होगी। ऑडियो सीडी कार में सुन सकते हैं, पर डीवीडी बनानी पड़ेगी, सबूत दिखाने होंगे, यानी जिन लोगों के पास एक निश्चित समय होगा वही इसे देख पाएंगे, कार में लगाकर सुन नहीं सकते।
जी।
चौथी बात, ये तो एक संदेश है। ये तो गीतों का समय था और संदेश के लिए केवल एक या दो लोग ही होते थे जो संदेश लेते थे सीडी में।
जी।
इसलिए चर्च में देना नहीं, परंतु सीडी में मैसेज देकर रिलीज करना है, यानी इस तरह हम अभी मैसेज देते हैं। पांचवी बात कि हर एक संदेश एक घंटे का है, यानी पाँच मिनट का जो गीत है उसे सुनते हैं, उसके बाद में अगला गीत वो बीच में से सुनते हैं। पर यह ऐसा नहीं, इसे लगाने पर उन्हें बैठकर इसे सुनना होगा, यानी इसके लिए एक समय निश्चित करना होगा। इतने ड्रॉबैक्स इसमें है मैंने कहा। दूसरी बात, ये तो केवल एक भाषा में है, केवल तमिल में जाएगा, और ये सब करने के बाद ये कितना सफल होगा ये सब हमें पता नहीं। तब मेरे मित्र ने मुझसे कहा, ऐसा क्यों सोचते हो, तुम इसे बना लो। यानी देखो पूरी भीड़ में कम से कम दस प्रतिशत लोग हैं, वो इसे देखना चाहते हैं। ऐसा कहने पर यह सेवकाई शुरू हुई। बीस साल पहले या सत्रह साल पहले इस तरह से शुरू की गई थी। इसे शुरू करने पर मुझे समझ में आया, यानी तमिलनाडु में जितने विश्वासी हैं उनमें से दस प्रतिशत लोग इसे सुनना चाहेंगे, इस तरह से सोचकर मैंने इसे बनाया था। लेकिन उस पहली सीडी के लिए ही लगभग हमें दस शहरों से फोन आने लगे। हमने संदेश सुना, इस तरह कहा। तब मैंने इस तरह से सोचा, इस संदेश को उन लोगों तक पहुंचाना ये तो हमारे हाथ में नहीं है। इसे ले जाने वालों से हमने पूछा, आपने उस शहर में इसे भेजा क्या? तो जवाब था नहीं भेजा। इसलिए एक संदेश क्या होता है और एक गीत क्या होता है, उसे लोगों तक पहुंचाना ये तो प्रभु यीशु मसीह का ही काम है। ये बात उस समय हमने समझ ली। उस दिन से आज तक इसके कारण खुश हैं, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह लोगों तक पहुंच रहे हैं, हमें कुछ देते जा रहे हैं। इसलिए ये हो पाएगा या नहीं, इस तरह के हमारे विचार नहीं। हम तो केवल कुछ करते हैं, लेकिन परमेश्वर की दृष्टि में ये तो फिजूल है, इतना ही।
यह आपकी बातों को सुनकर मुझे revelation फर्स्ट चैप्टर में ही क्राइस्ट जो है रेवले दूसरे चैप्टर्स में जिसने जिसे उन्होंने नहीं कहा है उसे revelation चैप्टर वन में वो कह रहे हैं कि जो इसे पढ़ रहे हैं उनके लिए आशीर्वाद है। तो ये जब आशीर्वाद की बात आती है तो जैसा कि आपने कहा वो जॉयफुल होना चाहिए, लेकिन बाहर के हर कोई इसके अंदर नहीं आ रहे हैं, यही तो सच है।
जी हाँ, देखिए इस किताब में बहुत बड़ी विशेषता है। अगर ये क्या है इस तरह पूछे तो देखिए पहले अध्याय में अगर हम इसे पढ़ते हैं, यहाँ पर वचन तीन में, धन्य है वो जो इस भविष्यवाणी के वचन को पढ़ता है और वे जो सुनते हैं और इसमें लिखी हुई बातों को मानते हैं, वो बहुत धन्य इस तरह से कहता है।
बहुत ही स्पष्ट है।
स्पष्ट है। आमतौर पर इसे पढ़ते हैं और कहते हैं, दूसरे लिखते हैं और कहते हैं, यही आशीर्वाद है।
जी। जी।
देखिए यानी इसी एक किताब में सुनने वालों को भी आशीर्वाद दिया है। यानी देखिए ये किताब कितनी महत्वपूर्ण है, इस बात को हम जान सकते हैं।
करेक्ट।
यानी परमेश्वर ने इसके जरिए बहुत से लोगों से पूछा है, यानी प्रोग्राम के द्वारा बहुत से लोगों को। आप कमेंट्स में देखिए, फ़ोन कॉल्स में देखिए, और इसलिए सारी स्तुति और महिमा प्रभु यीशु मसीह को ही मिले।
बहुत खुशी हुई। अभी सिक्स चैप्टर में एक डिफरेंट टर्निंग पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए, ये जो सिक्स चैप्टर को पढ़ने से पहले हम कैसे दर्शकों को कुछ फाउंडेशन एस्पेक्ट से हम उन्हें तैयार करें, क्योंकि revelation chapter 6 में SEALS ऐसा लिखा है, बहुत से विषय उसमें है, बट हम प्रिपरेटरी एंगल से इन्हें तैयार करें तो करेक्ट रहेगा।
हर एक अध्याय को पढ़ते वक्त उसका एक परिचय होता है।
जी,
हम इसे एक अध्याय की तरह भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इसे समझ नहीं पाएंगे। अगर इसे हमें समझना है तो इस अध्याय में जो महत्वपूर्ण कीवर्ड्स हैं उन्हें हमें देखना होगा ही। अब छठे अध्याय में जिसके बारे में सबसे ज़्यादा बात होती है वो है मोहरें, यानी मोहर लगी पुस्तक के बारे में इस तरह कहते हैं। इन मोहरों के बारे में हम अगले एपिसोड में देखेंगे। पहले इस किताब को देखते हैं। मुहर की किताब इस तरह। ये मुहर की किताब क्या है? इस तरह देखें तो देखिए, बाइबल में बहुत सी किताबें हैं, स्मरण की किताबें हैं और जीवन की किताबें हैं, ऐसी बहुत सी किताबें हैं। तो ये मुहरों की किताब है। मुहरों की किताब अगर आप इसे देखते हैं, स्मरण की किताब और जीव की किताब, ये दोनों अलग हैं। मुहर की किताब तो पुराने नियम में भी है। देखिए, पुराने नियम में दानियल की किताब बारह अध्याय वचन चार, ये मुख्य वचन है। ये मुख्य वचन क्या है? कौन सा वचन है? कौन से मुख्य वचन है अगर पूछे तो परमेश्वर ने दानियल की बहुत सी बातें बताई। बताने पर इस किताब पर मुहर लगा, इस तरह से उसने कहा, सील, सील लगाने को कहा।
सील करने के लिए कह रहे हैं, एकदम क्लियर इंस्ट्रक्शन है।
जी हाँ, मुहर लगा। मुहर लगाने के लिए क्यों कहा गया? इसका एक ही कारण है, क्योंकि वो समय अब तक नहीं आया है। अंत के समय में इसे खोलना काफी है, इस तरह दानियल से कहा था। दानियल के समय में और अंतिम समय में क्या संबंध है, इसे देखें तो पुराने नियम के बारे में सबसे महत्वपूर्ण बात जो हमें समझनी है कि सभी जो शुद्ध आत्माएं हैं उन्हें अंतिम समय की समझ दी गई थी। अंतिम समय के बारे में परमेश्वर की समझ उनमें थी। अंतिम समय की घटनाओं के बारे में उत्पत्ति उनचास में याकूब यहाँ पर कहता है, इकट्ठे हो जाओ, मैं तुम्हें बताऊंगा कि अंत के दिनों में तुम पर क्या-क्या बीतेगा। ये सब इसमें लिखा है। यहाँ तक कि देखिए, मूसा की लिखी इन पांच किताबों में अगर देखें तो कि अंतिम दिनों में क्या होगा, ये सब कुछ लिख कर दिया है। यानी यहाँ पर ये जो समझ वहां पर थी उसे वो देख नहीं पाए थे, पर ऐसी इन सारी बातों को लिखकर किताब में रखा, खास करके अंतिम समय के बारे में प्रभु ने दानियल को बताया। देने के बाद कहा अंतिम समय तक इस किताब खोलने की जरूरत नहीं, इस तरह से कहा।
जी हाँ,
यानी इस किताब की सील जब टूटेगी वो अंतिम समय होगा। यानी इस किताब पर मुहर लगाना,
वो भी आ, सील करने के लिए कहने वाले भी वही है।
ये कहा, और अंतिम समय में ये खोला जाएगा, और अंतिम समय में ये मुहर जो है वो तो खोली जाएगी, इस तरह कहा।
करेक्ट।
और जब इसे खोलते हैं तो हमें समझ लेना होगा ये अंतिम समय है।
जी हाँ, सो डैनियल में कह रहे हैं अपोस्टल जॉन को आप इसको ओपन कीजिए।
खोलने के लिए कहा, इस किताब को तुम खोलो, इस तरह से कहा। हमें समझना होगा प्रकाशित वाक्य की किताब तो मुहर लगी किताब नहीं है।
जी हाँ,
प्रकाशित वाक्य खुली किताब है।
हम्म,
अध्याय बाईस वचन दस कहता है, revelation 22:10 अगर हम पढ़े तो परमेश्वर कहते हैं इस किताब में सब कुछ लिख चुके हैं।
हम्म,
सब लिखने के बाद वो कहते हैं इस पर मुहर मत लगाओ।
इंस्ट्रक्शन रिवर्स हो रहा है
रिवर्स है, यानी मुहर मत लगाओ क्योंकि समय निकट है। कहाँ ये कहता है।
और इसे 2007 वर्षों पहले लिखा है।
जी, हमारी नज़र से 2000 साल प्रभु की नज़रों से दो दिन यानी 1000 साल एक दिन जैसे हैं, और ऐसी बहुत सी बातें वो हमें बताते हैं।
हम्म
देखिए, ऐसे में प्रकाशित वाक्य पर सील नहीं लगाया, ये समझ में नहीं आता तो कहते हैं इस पर क्यों मुहर नहीं लगी।
हम्म
परमेश्वर ने कहा मुहर मत लगाना, इसे खुली रखना, अंतिम समय आ गया है। दानियल से कहता है कि तुम इस पर मुहर लगाओ। अगर खोलने वाली कोई किताब है तो वो किताब तो दानियल के पास में है। वो किताब यहाँ अध्याय छह में खोल दी गई है। वो मुहर लगी किताब है, उसे खोलते हैं, इसका क्या अर्थ है?
ओके।
अंतिम समय तो आ चुका है, अंतिम समय आ गया, इसलिए इसे खोलते हैं। अंतिम समय आ गया है, अब इस किताब को खोलने के लिए सारी संभावनाएं हैं। यहीं पर यहाँ पर इस वचन का अर्थ है। तो यहाँ पर हमारा निष्कर्ष क्या है अगर ये पूछे तो, यानी सात कलीसियाओं को संदेश देने के बाद में ये किताब खोली गई, यानी कलीसिया को जो कुछ मिलना चाहिए उसके बाद ही अंतिम समय परमेश्वर ने शुरू किया।
हम्म। हम्म।
यानी अब कलीसिया के सारे काम खत्म हो जाएंगे, इस जगह पर पहुंचेंगे। यानी इन सभी सात कलीसियाओं के बारे में हमने अच्छे से देखा है। यानी अभी हम अंतिम समय के काल में हैं। यानी यहाँ पर मुहरों की जो किताब है अध्याय छः में मोहर की किताब, इसमें संभावना यहाँ बताई गई है। यानी विशेष रूप में इस छठे अध्याय में छह मुहरें हैं, यानी छह अध्याय में छह मुहरें हैं। इस किताब के बारे में देखें तो सात मुहर की किताब है, ये कहाँ है?
जी हाँ, वैसे ही एस्टेब्लिश हुआ है।
इस तरह एस्टेब्लिश हुआ है, लेकिन देखें तो इसमें केवल छह मुहरें हैं। और फिर उसके बाद सातवें अध्याय में एक गैप है।
जी हाँ, उसके बाद कुछ अलग ही है।
सातवीं मुहर तो अध्याय आठ में है। सातवीं मुहर की विशेषता क्या है? और ये तो सात अलग से आते हैं, वो सात तुरहियां हैं, उसे खोलने के लिए ये मुहर हैं।
ओके, सो यहाँ पे एक प्रोटोकॉल फॉलो हो रहा है,
बहुत बढ़िया प्रोटोकॉल होता है। यानी एक मुहर खुलती है तो ये खुलता है, एक मुहर खुलती है तो यहाँ पर ये एक और खुलता है, और फिर अंत में सातवीं मुहर खोली जाती है और उसके बाद प्रकाशित वाक्य में तुरहियां खुलती हैं।
तो इसमें शॉर्टकट कुछ नहीं है, एक एक सीक्वेंस।
किसी में नहीं है। परमेश्वर ने सुंदर तरीके से बताया है, बीच बीच में ब्रेक दिए हैं। उस ब्रेक के पीछे के भेदों को हमें समझना होगा। तो यहाँ पर मैं फिर से कहता हूं कि ये किताब खुली किताब है, मुहर लगी किताब नहीं है। दानियल को दिया हुआ इसमें खुलता है। अब परमेश्वर के पास मुहर लगी किताब तो है ही नहीं, सब बिल्कुल खुला है। यानी इसी के बारे में यहाँ पर अध्याय छः में हम मुहरों के बारे में यहाँ विवरण से देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर अध्याय छः में जो मुख्य वचन हैं, ये तो बहुत से हैं। अगर हम उसे अच्छे से समझ लेते हैं तो फिर अध्याय छः को समझना आसान हो जाता है।
समझने में भी आसानी होगी। देखिए, इसके बारे में आपने सील के बारे में समझाया, लेकिन इसमें लगातार आते हैं ये जो घोड़ा जो है ना, उसके बारे में बार बार आता है। ये जो सिक्स चैप्टर में ये बार बार आता है, तो ये घोड़ा जो है इसे हमें कैसे समझना है, ये मेरा एक सवाल है। साथ ही की वर्ड्स भी है, इसके बारे में अगर आप समझाएँगे तो हमें अगले चैप्टर में जाने में थोड़ी सी आसानी होगी।
जी हाँ, तो पहले घोड़े के बारे में हम देखते हैं। देखिए, हर एक बात के पीछे यहाँ पर परमेश्वर के एक एक बातों के स्वर के बारे में भेद रखे गए हैं। उत्पत्ति में हमने इसके चार प्राणियों के बारे में यहाँ पर देखा है, यानी गिद्ध के चेहरे के बारे में, सिंह का चेहरा, बैल का चेहरा और मनुष्य का चेहरा, और इसके पीछे एक प्रकाशन है, दर्शाने वाला है।
जी जी हाँ, करेक्ट, सिंबॉलिक है।
तो फिर देखिए ये घोड़ा सच में क्या है। अब देखिए यहाँ पर लोगों के लिए एक बहुत ही दिलचस्प बात बताता हूँ। इसे बताकर मैं आपको घोड़े के बारे में बताऊंगा। देखिए, मैं इसमें कमी नहीं निकाल रहा हूँ, लेकिन लोग इसके बारे में गलतफहमी में रहते हैं। यानी देखिए, ये तो लोगों का अपना अर्थ है। तो यहाँ पर घोड़े की बात क्यों आई है, इसलिए कहे तो, तो देखिए घोड़ा किसे दर्शाता है, तो घोड़ा एक देश को दर्शाता है। देखिए, हो सकता है हमारे विचार हो, लेकिन इसके पीछे एक कारण है। ये क्यों देश को दर्शाता, अगर इसका कारण देखें, यानी जब मैं उस देश में गया था मैंने घोड़े को देखा था, इसलिए वो घोड़ा उस देश का है। अलग रंग का घोड़ा अलग है, सफेद रंग का घोड़ा कोई और देश को दर्शाता है।
वो तो हर देश में सफेद घोड़े हैं।
हर देश में लाल घोड़ा भी है। <laughs> यही मैं कह रहा हूं, प्रकाशित वाक्य वचन के आधार पर नहीं है।
अच्छा,
देखिए, यानी हमारा अपना प्रकाशन है, यानी परमेश्वर ने सुंदर रूप से कहा है, उनकी आत्मा को जगाने वाली पृष्ठभूमि को तू दर्शाएगा। कौन सी आत्मा क्या कहती है मुझे सुनना होगा, ऐसा हम मानते हैं। पवित्र आत्मा ने जो कहा वो हमें सुनना होगा।
करेक्ट।
अगर मेरी आत्मा बीच में बोलती है तो ये तो एक बदनाम भविष्यवक्ता के जैसे होगा।
और इसे वो स्ट्रांगली कह रहे हैं।
मजबूत तरीके से कहा है। हम कह रहे हैं तो कहेंगे गलत कह रहे हैं या मजबूती से कह रहे हैं, लेकिन परमेश्वर ने इन शब्दों का उपयोग किया, इसलिए वो कह रहा है। अब देखिए, जो घोड़ा है उसके किस्से किससे दर्शाते हैं। यानी देखिए, हमेशा परमेश्वर ने मुझे जो सिखाया वो एक बात है। हर एक प्रकाशन के लिए यहाँ पर बाइबल में एक सबूत है।
करेक्ट, एक कोरिलेशन।
मैं जो कह रहा हूँ उसकी ज़रूरत ही नहीं, बाइबल के हिसाब से ज़रूरत नहीं। मुझे जिसकी ज़रूरत है वो चीज़ें भी हैं जो वो दे रहा है, ये व्याख्या चाहिए। तो वो जो वचन चाहिए वो भी यहाँ पर है, मुझे कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। मुझे कहीं नहीं जाना है, अनुमान नहीं लगाना है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं। बाइबल बहुत ही सरल किताब है, हमने इसे कॉम्प्लिकेटेड बनाया।
हम्म।
देखिए, जकरिया की किताब अध्याय छः में, जकरिया की किताब अध्याय छः में यहाँ पर भी कुछ संभावनाएं बताई गई है। अध्याय एक से बहुत बताया है। फिर मैंने आंखें उठाई और क्या देखा कि दो पहाड़ के बीच में चार रथ चले आते हैं और वे पहाड़ पीतल के हैं। और पहाड़ों के बारे में कहता है कि वो पहाड़ तो पीतल के हैं। पहले रथ में लाल घोड़े, दूसरे रथ में काले घोड़े, तीसरे रथ में श्वेत घोड़े और चौथे रथ में चितकबरे और बादामी घोड़े हैं, इस तरह कहता है। यानी यहाँ पर ये घोड़ों के बारे में एक एस्टेब्लिशमेंट है, ये दर्शन है।
एस्टेब्लिशमेंट।
किसे दिया गया? जकरिया को। अब ये घोड़े क्या हैं ये पूछते हैं, इनमें एक एक करके इसे देखते हैं। वचन पाँच इस तरह से कहता है, दूत ने मुझसे कहा, ये आकाश की चारों वायु हैं जो सारी पृथ्वी के प्रभु के पास उपस्थित रहते हैं, परंतु अब निकल आए हैं।
तो वहीं पर स्पष्टीकरण
ये बहुत ही स्पष्ट है, ये जो घोड़े हैं ये कोई देश नहीं है, कोई मनुष्य नहीं है। अब ये जो दर्शाते हैं, किसे दर्शाते हैं?
वचन में ही।
आत्मा को दर्शाते। अब हमें साफ बताया गया है कि ये चार आत्माएं हैं। ये चार आत्माएं इस भूमि पर अपना काम कर रही हैं। हर एक घोड़ा एक आत्मा है, हर एक रंग एक किस्म की आत्मा है। तो ये जो स्पिरिट है ये क्या करती है? ये घोड़े का जो रंग है, ये जो आत्मा है और उस पर बैठा हुआ व्यक्ति, जैसे आप हर एक व्यक्ति को देखते हैं, आप इसके बारे में प्रकाशन पाते चले जाते हैं। यानी परमेश्वर ने इस तरह से संदेश दिया है, ये अपनाना होगा। जानते हैं?
जी हाँ, जब आप ये कह रहे हैं तो किस हद तक हमें ओल्ड टेस्टामेंट को समझना चाहिए, इस बात के लिए ये एक सबूत है। देखिए, हम revelation को भी देख रहे हैं, लेकिन revelation भी कितना कितना इंटरकनेक्टेड है, है ना? ओल्ड टेस्टामेंट का कुछ भाग, यहाँ का कुछ भाग, मैं वही कहना चाहता हूँ।
देखिए, बीच में, यानी देखिए कई साल पहले की बात है, पुराने नियम की ज़रूरत नहीं इस तरह कहने वाला एक ग्रुप था। पुराना नियम पढ़ना नहीं चाहिए, ज़रूरत नहीं, ऐसे कहा। आज की भी सोच ऐसी नहीं है। मैं जहाँ तक कि जानता हूँ 400 वर्ष से ऐसे बहुत से बुजुर्ग थे जिन्होंने कहा कि हमें पुराने नियम की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर हाल ही के दिनों में और ख़ास करके यहाँ लॉकडाउन में जितना मैंने पढ़ा, मैं इस बात से समझता हूँ, अगर पुराना नियम नहीं है तो नए नियम का जो असली सार है वो नहीं मिलेगा।
हम्म
यानी देखिए, जो नए नियम का रस है वो तो पूरी तरह से अलग है, लेकिन इसका टेस्ट कहाँ पर है? पुराने नियम में है।
हम्म
एक रहस्य है, एक नक्शा है, एक प्रकाशन है। जब हम इन दोनों को मिक्स करते हैं तो असल में परमेश्वर के हृदय की योजना क्या है, उसका प्लान आप जान पाएंगे, पिता की समझ पाएंगे, यीशु मसीह की समझ पाएंगे।
हम्म
यानी इन दोनों को आपको समझना होगा, इन दोनों की ज़रूरत है। पुराना नियम नहीं चाहिए कहे तो हमें वचनों के महत्व की ज़रूरत नहीं, यही इसका अर्थ होगा। यानी पुराना नियम और नया नियम दोनों ही चाहिए।
करेक्ट। आगे बात करेंगे ब्रदर जगन, एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, इसके अंदर और डीप से हम जाएंगे।
Welcome back after the break. Brother Jagan, हमने इंट्रोडक्शन में जो देखा, एक अच्छा फाउंडेशन हमने देखा जो जिसके बारे में आपने एक्सप्लेन किया, सील्स के बारे में भी एक्सप्लेन किया। उसमें एक मुख्य भाग भी आपने कहा, अ, चार प्रकार के स्पिरिट है ऐसा आपने कहा। हॉर्स के बारे में हम बात कर रहे हैं। इसे अगर आप थोड़ा सा और भी एक्सप्लेन करेंगे डीपली तो अगले एपिसोड में सही तरह से सिक्स चैप्टर के अंदर हम जा सकते हैं, ये मेरा रिक्वेस्ट है। तो उसे कैसे समझना है?
देखिए, यहाँ आत्मा के बारे में देख रहे हैं ना, यानी हर एक घोड़ा ये तो एक आत्मा है और हर एक घोड़े का अपना रंग है।
जी। हम्म हम्म हाँ, स्पष्ट है।
वो साफ है, सफेद है, लाल है, काला है, पीला घोड़ा, ऐसे चार हैं।
पेल,
इसके अलावा हर एक घोड़े के ऊपर एक एक व्यक्ति बैठा है,
उसका भी हाँ जिक्र है।
यह भी बताया है। और देखिए, हर एक व्यक्ति के हाथ में कुछ न कुछ है।
जी हाँ।
एक के हाथ में मुकुट है, एक के हाथ में ढाल है, एक के हाथ में तराजू है, यानी हर एक के हाथ में कुछ न कुछ है।
जी।
अब जरा गौर से सुनिए, घोड़ा है, उसका रंग है, उसके ऊपर एक व्यक्ति है, उसके हाथ में कुछ है।
तो they are all given some instructions to perform.
यानी each and everything reveals some important subject. ये बहुत महत्वपूर्ण है। परमेश्वर कई चीजें इन हर एक के द्वारा हमें बता रहे हैं। और देखिए, अगर हम ओवरऑल घोड़े पे बैठा है नहीं कह सकते हैं, एक एक वचन को अगर हम समझा कर बताएँ तो लोग इसे समझ पाएँगे।
Correct.
यहाँ पर देखिए, चार घोड़े हैं, यानी चार आत्माएँ हैं, ठीक है। इनका अलग-अलग रंग है, सफेद है। अब ये सफेद रंग किसे दर्शाता है अगर इस बात को हम देखें तो, यानी संसार के तरीके से एक है और दूसरा आत्मिक तरीके से अर्थ है। देखिए, संसारिक तरीके से देखा जाए तो सफेद तो समाधान के बारे में कहता है, सामान्य रूप में शांति, और अगर इसे आत्मिक रूप में देखें तो पवित्रता के लिए बताया है, होलीनेस।
जी हाँ, जनरली पीस, करेक्ट, होलीनेस।
फिर उसके बाद लाल रंग है। अब देखिए, ये जो लाल रंग के घोड़े हैं, इन्हें युद्ध में उपयोग किया जाता था, क्रांति में उपयोग किया जाता था। अगर हम यूरोप के कुछ देशों को देखें तो वो तो इस तरह लाल कलर उपयोग करते हैं, और आत्मिक रीति से जुड़ने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है, यानी उसके साथ जुड़ने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, वाचा के लिए।
जी। कवेनेंट।
और फिर तीसरी बात वो है काला रंग। अब ये जो काला रंग है, इसका उपयोग कब होता है? दुख में इसका उपयोग होता है, है ना।
जी। जी हाँ।
देखिए, दुख में उपयोग होता है। और इसी तरह से देखा जाए तो यहाँ आत्मिक रूप में पाप के लिए इसका उपयोग किया जाता है।
यानी पाप के बारे में कहते काले हैं, इस तरह कहते हैं।
जी।
और फिर चौथी बात, यहाँ पर पीला घोड़ा है।
पेल।
अब संसार के हिसाब से देखा जाए तो ये पीले रंग का जो घोड़ा है हरियाली दर्शाता है। ये पीला रंग है, जैसे कहते हैं पेल ग्रीन रंग होता है हरियाली ऐसी चीज़ों के लिए, और आत्मिक रीति से इसका उपयोग तो मृत्यु के लिए किया जाता है।
हम्म।
यानी देखिए, हर एक बात के पीछे सांसारिक उदाहरण दिया गया है और आत्मिक उदाहरण भी है।
ये जो कलर मेंशन कर रहे हैं वो वो भी अच्छा है।
देखिए, रंग बहुत महत्वपूर्ण है। परमेश्वर ने हम में से हर एक को एक कारण दिया है।
हम्म।
अब देखिए, यहाँ पर परमेश्वर ने इसे सांसारिक रीति से और आत्मिक रीति से बताया है। यानी उसने यहाँ पर क्या कहा है देखे तो सांसारिक रीति से एक अर्थ है। यानी देखिए, यहाँ पर दुनिया जो है वो तो एक तरह से बिंब है, आंखों के लिए वो अच्छा है, लेकिन इसी तरह से आत्मिक रूप में देखा जाए तो लाल रंग क्या है, यानी ये तो पन्ना है या फिर किसी तरह ये यहूदा गोत्र को दर्शाता है, ये सब बाइबल में है।
हम्म। जी हाँ।
यानी देखिए, परमेश्वर तो बहुत ही महाज्ञानी है, उसे समझना ये बहुत बड़ी बात है।
जी। जी हाँ, वही तो revelation चैप्टर 4 वर्स 11 में ही क्रिएटेड एवरीथिंग ऐसा जिक्र है, सब कुछ उनका ही।
जी हाँ जी, सभी उसी में हैं। उसके नज़रिए से आपका और मुझे देखना होगा, यही तो इसकी बात है। अब देखिए, यहाँ पर आश्चर्य की बात है कि हर एक रंग जो रंग है उसका अलग अलग अर्थ होता है। देखिए, आसमान का और बादल का एक रंग होता है, उस रंग को देखें तो आप अच्छे से समझ पाएंगे उसके पीछे परमेश्वर की सोच है, यानी उन रंगों के पीछे परमेश्वर का विचार है।
फोटो।
ये बड़ी बात है। दूसरी बात, एक एक घोड़े पर एक एक व्यक्ति बैठा है। ये व्यक्ति कौन है इस तरह से अगर आप मुझसे पूछते हैं तो बहुत से लोग क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि ये तो एक व्यक्ति है, यानी उदाहरण के लिए ख्रिस्त विरोधी है, यानी उदाहरण के लिए ख्रिस्त विरोधी वहां पर सफेद घोड़े पर बैठा है और वो जय पाने के लिए निकला है, ऐसे कह के वो उसे एक व्यक्ति मान लेते हैं। उन्होंने जो कहा वो ठीक हो सकता है। चलिए उदाहरण के लिए मैं ये कहता हूँ, यानी यहाँ पर जो घोड़े पर बैठा है वो कौन है, तीसरे घोड़े पर जो बैठा है वो कौन है, चौथे घोड़े पर बैठा हुआ कौन है।
हम्म।
तो इस हिसाब से देखा जाए तो सबके लिए कोई है और कुछ होना ही यहाँ पर चाहिए। यह आत्मा इस तरह पता चला है। अब उस आत्मा का किया गया एक कार्य भी हमें समझ में आना चाहिए। ये ऊपर बैठा हुआ कौन है, इसे हमें अच्छे से समझना होगा। अगर हम इसे समझ ले तो पूरी तरह से अध्याय छः को हम यहाँ समझ पाएंगे। यानी देखिए, यहाँ पर हर एक बात में एक संभावना है। अब इसे समझने के लिए देखिए, इसमें एक रहस्य है। इसे समझने के लिए इसके अंदर एक रहस्य है। चलिए मनुष्य के बारे में देखते हैं। देखिए फिर क्या होता है, यहाँ उसके हाथ में एक चीज है।
हम्म।
अब यहाँ पर उसके हाथ में एक मुकुट है। अब ये मुकुट किसे दर्शाता है? ये राजभार या राजा या शासन को दर्शाता, ये अधिकार दर्शाता है। यानी मुकुट है तो राजा है, मुकुट नहीं है तो वो राजा नहीं है, और मुकुट तो अधिकार को दर्शाता है। अब फिर उसके बाद एक व्यक्ति के हाथ में तीर है।
हम्म।
उसके हाथ में तीर था लेकिन धनुष्य नहीं था।
हम्म।
तीर है पर धनुष्य ने इसका अर्थ क्या?
हम्म।
ये जो हथियार है, अगर धनुष नहीं तो तीर का कोई भी उपयोग नहीं।
एक कॉम्बिनेशन।
कॉम्बिनेशन। अब यहाँ पर तीर है पर धनुष्य नहीं है, इसका अर्थ क्या है?
जी हाँ, हाँ।
अब फिर देखिए उसके बाद यहाँ पर एक छुरा है।
अब ये छुरा कहाँ पर ले जाते हैं? युद्ध में ले जाते हैं। अगर आप इसे यहाँ पर देखें तो इसके बाद की घटनाओं के बारे में ये बताता है। और फिर इसके बाद है तराजू। तराजू का उपयोग किस लिए होता है?
हम्म।
ये तो अर्थव्यवस्था है, इकोनॉमी। ये तो अर्थव्यवस्था को दर्शाता है। उसके बाद एक और है। फिर वो कहता है कि उसके बाद मैं एक पीले रंग के घोड़े को वहां पर आते हुए देखता हूं। यानी देखिए यहाँ पर हर एक बात के पीछे परमेश्वर ने एक एक घटना के बारे में बताया है। अब देखिए यहाँ पर अध्याय पाँच में जो बताया वो बिल्कुल अलग है। वहां पर जो छह मोहरें हैं वो पूरी अलग हैं। और फिर वो कहता है कि मैंने भवन को देखा है और वहां पर की ये क्रियाएं देखी हैं। ये सब क्या हैं? ये किस बारे में कहता है? और इनकी जो उम्मीद है वो क्या है? परमेश्वर उनके लिए क्या कर रहा है? फिर छठी मोहर, अगर आप इसे देखें तो पूरी दुनिया जो है वो तो बिल्कुल अलग आकार लेती है। देखिए यहाँ पर इन चार मोहर और छठे मोहर के बीच में छोटा सा ब्रेक है। अब इन सब का हम क्या करने वाले हैं, यानी हम लोग इसके बारे में थोड़ा-थोड़ा करके इसके बारे में अध्ययन करते जाएंगे। मुझसे पूछे तो हर एक मोहर के बारे में अगर हम एक-एक एपिसोड में बताएं तो इसे समझना तो हमारे लिए बहुत ही आसान होगा। और एक बात यह है कि पूरे एपिसोड में, यानी पूरे सात एपिसोड में देखें तो ये एक अध्याय के रूप में या फिर एक गीत के रूप में आप देख सकते हैं।
सिर्फ वही नहीं, सील्स भी अच्छी तरह से समझ में आएगा। ये जो डेप्थ है, डेप्थ समझ में आएगा।
जी हाँ, और इसके साथ प्रकाशन भी मिलेगा, एक एंगल।
हम्म।
बाद में आप परमेश्वर के साथ बैठकर इसे पढ़ सकते हैं।
जी हाँ,
मैं ये कह रहा हूं कि बस थोड़ा सा खोल के देखना है, यानी इसके खाने की गहराई में जाना है, उसके बगैर कुछ नहीं आएगा।
उनके हाथ में है। तो ये एपिसोड यहाँ ख़त्म होने वाला है। अब ये जो सिक्स जो है उसके लिए प्रिपरेटरी चीज़ों के बारे में हमने बात की। इस एपिसोड में दर्शकों के लिए एक शॉर्ट एक समरी देना है तो कैसे देना है बताइए।
चलिए यहाँ पर ओवरऑल रूप में दर्शकों को बताकर प्रोग्राम खत्म करते हैं। यानी अध्याय छः से अध्याय आठ के वचन एक तक एक पैकेज है, सात मोहरों का पैकेज। यानी छठे अध्याय में हम ये सब पढ़ते हैं। सातवें अध्याय में अलग विषय है, आठवें अध्याय में एक और मोहर बताई गई है। अगर आप इसे पढ़ते हैं तो जैसे मैं ये कहता हूँ, यानी आप बाइबल लीजिए, पेपर और पेन लीजिए और बैठकर ये जो सातों जो एपिसोड हैं इससे बिना चूके सारी बातों को देखें और इन्हें गहराई से अध्ययन करें। अब यहाँ पर जो मुख्य शब्द कहे गए हैं, यानी घोड़े, उन पर जो व्यक्ति हैं, यानी इन सारी बातों का गहन अध्ययन कीजिए। जकरिया अध्याय छः से आप पढ़िए और इसे पढ़कर जब आप इसका अध्ययन करते हैं तो निश्चय ही इसके अध्ययन के बाद एक बात तो आपके भीतर आती है, यानी एक समझ आपके भीतर आती है। अध्याय छः, अध्याय सात में से आप जानते हैं।
इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद ब्रदर जगन। अगले कार्यक्रम में हम फर्स्ट सील के बारे में देखेंगे। Let's see you again in the next episode. धन्यवाद, नमस्कार।
मोहरों के खत्म होते ही अंतिम उपद्रव शुरू होता है और इस क्लेश काल में हम देखते हैं कि ये जब आधा हो जाता है, यानी ये छह मोहर आने के पहले होगा, और ये जो सात है ये सात साल के बारे में है।